Friends, आज के इस वीडियो में हम parts of a sentence, part two ले करके चलते हैं. First part में मैंने आपको बताया था इसके कि subject क्या-क्या हो सकता है. आज मैं इस part में आपको बताने जा रही हूँ कि verb क्या-क्या हो सकते हैं. सबसे पहले तो हमें यह समझना है, मैंने previous वीडियो में भी यह describe किया था कि कोई भी sentence एक single word का भी हो सकता है, sentence वो है जिसका complete sense हो, for example, indeed. इसी तरह कोई भी ऐसा sentence जिसमें सिर्फ verb है, वो एक single word भी हो सकता है, for example, मैंने दिया था, go, come. यह complete अपने आप में sense रखते हैं, अगर हम किसी वेक्ति से कहते हैं, come, come मतलब आओ, यानि कि हम उसे permission दे रहे हैं, go, जाओ, यानि जाने की permission दे रहे हैं, यह एक पूरे complete sense वाले verb हैं, और इन्हें as a single word भी किसी sentence के रूप में use किया जा सकता है, इसके अलावा कौन-कौन से वर्ब हो सकते हैं, main verb, transtive verb, intranstive verb, helping verb, modal helping verb, जिने आप modal helping verb भी कहते हैं, सक्षे पहले हम देखते हैं, main verb, क्या है main verb? Main verb जिसको हम कहते हैं Action verb Action verb यानि कि जहां कोई कार हो रहा है ये कार करने वाला कौन है? ये कार करने वाला subject है Transitive verb Transitive verb क्या है? जहां पर subject के द्वारा किये गए किसी भी कार का direct प्रभाव उसके object पर पढ़ता है वो Transitive verb कहलाते हैं जबकि उसके विल्कुल विपरीच, Intransitive verb वो है जहां पर subject के द्वारा किये गए कार का प्रभाव हमें object पर नहीं दिखाई देता For example, He laughed वे हसा वे हसा उसने कार तो किया लेकिन इसका कहीं हमें कोई दूसरा प्रभाव नहीं दिखाई पढ़ रहा है इसके बाद आते हैं helping verb हम असानी से समझ सकते हैं Is, Am, Are, Was, Were, Do, Does, Did ये सब helping verb के रूप में प्रयोग हो सकते हैं साथ ही साथ कहीं ये शब्द जो हैं ये linking verb के रूप में भी प्रयोग होते हैं और उनको हम जब ये दो subject और object को जोड़ते हैं आपस में तो वो linking verb कहलाते हैं और इसके बाद आते हैं modal helping verb या modal helping verb जिसमें कौन से आते हैं can, could, shall, should, will, would और इसके अलावा must ये सब modal helping verb हैं जिनकी मदद से कोई भी action किया जाता है हम इनको यहाँ पर sentence की मदद से समझते हैं for example हम देखते हैं हमारे sentence में कौन-कौन से verb हैं he failed in his attempt verb क्या है failed who broke the jug I moved the chair John hit the ball he thinks a lot I laughed the sun set I walked the moon is shining it is me there he is he has a football reading is a good habit Gopal looks sad the cookies tastes sweet you should help the poor हम इनको समझते हैं कि यह किस category के verb हैं he failed in his attempt यह failed क्या है main verb है main verb यानी action verb और who broke the jug क्या है main verb है और यह क्यों है main verb यहां पर सब्जेक्ट जो है यहां पर सब्जेक्ट जो है वो मुख्य करता है वो कार्य कर रहा है he moved I moved the chair यह क्या है transitive verb हैं कैसे पता चला हमें transitive verb हैं I moved the chair क्योंकि I के द्वारा किये गए इस कार्य का प्रभाव हमें इस object पर दिखाई देता है John hit the ball John ने ball मारी hit किया John ने ball को तो जो hit किया यह क्रिया है इस क्रिया का इस पश्ट प्रभाव हमें इस पर दिखाई देता है तो यह कौन सा वर्भ होगा transitive verb he thinks a lot वे बहुत सोचता है उसने कार्य तो किया लेकिन उसके कार्य का दूसरे पर प्रभाव नहीं दिखाई देता तो यह कौन सा वर्भ होगा intransitive intransitive verb है he I laughed the sunset यह सब किस तरह की category है यह सब intransitive verb की category में आते हैं क्योंकि यहां हम देख रहे हैं कार्य का प्रभाव हमें कहीं पर नहीं दिखाई दे रहा जबकि कार हुआ है या कार हो रहा है the sun set I laughed he thinks I walked यह सब intransitive verb हैं इनके बारे में मैं और अच्छे से describe करूँगी अधिक detail मैं आपको description में दूँगी और वो सब उसके लिए मैं एक नया अलग से verb को लेके video develop करने जा रही हूँ आप मेरे videos को देखते रही है the moon is shining is क्या है यह helping verb है यहाँ पर और helping verb के साथ shining क्या है main verb है तो इस तरह से हम क्या देखते हैं कि जब यहाँ पर is helping verb आ रहा है यहाँ पर it is me क्या है यह helping verb है Delhi is the capital of India helping verb है helping verb हमारे linking verb का भी काम करते हैं जब कि वो subject और object को जोडते हैं जहाँ पर भी देखे it is me is क्या काम कर रहा है helping verb का काम कर रहा है साथ में linking verb का काम कर रहा है he has a football has क्या है यहाँ पर helping verb है reading is a good habit यह helping verb है कोपाल looks sad यहाँ जो है वो दुखी दिखाई देता है यानि क्रिया तो है यहाँ पर subject और object को कौन सा word जो है वो link कर रहा है एक दूसरे के साथ जोड़ रहा है वो है looks the cookies taste delicious taste word जो है वो cookies को और delicious इन दोनों को link करके एक perfect meaning दे रहा है इसलिए यह linking verb कहलाते हैं इसके अलावा आते है modal verb जो modal helping verb help उसका काम करते हैं helping verb का वो modal helping verb कहलाते हैं should help you should help the poor इसके अलावा can, could, me, might, must, would और भी बहुत सारे modal verb हैं जिनके लिए मैं एक अलग से video develop करने वाली हूँ आप मेरे videos को देखते रहिए और समझे अगर कोई चीज यहां confusion है आपको तो आप उसको comment box में लिख सकते हैं आप उससे question कर सकते हैं मैं आपके सभी question का reply दूँगी और इसके अलावा इससे related जो next video मैं डालने वाली हूँ part third उसमें मैं object को discuss करूँगी इसलिए इस topic की continuity बनाए रखने के लिए आप मेरा इसका part third next video भी जरूर देखिए मेरे channel को subscribe कीजिए like कीजिए और share कीजिए thank you